Hello and welcome to AD Education. मैं हूं अमित दीक्षित और आप इस समय देख रहे हैं nios dled video lecture series। इस विडियो लेक्चर सीरीज में nios dled syllabus के हर टॉपिक को पढ़ाया जा रहा है। तो इससे पहले के सभी लेक्चर्स आप देख सकते हैं, इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, वहां पर आप क्लिक करें और पहले के कोर्स 501, कोर्स 502 के सारे लेक्चर्स देखें, वो कंप्लीट हो चुके हैं। और साथ साथ में असाइनमेंट के महत्वपूर्ण प्रश्न के आंसर भी जानें और परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को भी आप जान सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें। आज हम इस लेक्चर में हमारा अगला कोर्स एक तरह से शुरू करने जा रहे हैं, कोर्स 503 जो कि लास्ट है इस फर्स्ट सेमेस्टर का, और ब्लॉक वन हम शुरू करेंगे भाषा की समझ। और इसमें यूनिट फर्स्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं, भाषा क्या है, ये हमारी फर्स्ट यूनिट है तो उसे शुरू कर रहे हैं। तो इसके इंट्रोडक्शन में ये बताया गया है कि इस इकाई में हम समझने की कोशिश करेंगे कि भाषा क्या है, इसकी क्या परिभाषा होनी चाहिए, क्या परिकल्पना होनी चाहिए, और व्याकरण के दृष्टिकोण से भाषा का क्या स्वरूप होना चाहिए, ध्वनि, शब्द, वाक्य, संवाद की संरचना कैसे होती है, सामाजिक मनोवैज्ञानिक पक्षों को जानेंगे। तो काफ़ी चीज़ें हम भाषा और साहित्य के संबंध में इसमें समझने की कोशिश करेंगे। तो इसका स्टार्ट जो है 1.2 से भाषा की परिकल्पना और महत्व। तो भाषा की आ, को लेकर अलग-अलग दृष्टिकोण होते हैं। कुछ लोग इसे बातचीत का माध्यम मानते हैं। भाषा की संरचना को अगर आप समझना चाहते हैं, उसके भाषा जो भी वैज्ञानिक हैं उसे एक शब्दकोश और व्याकरण का एक कॉम्बिनेशन मानते हैं, एक योग मानते हैं। और वास्तव में ये दोनों ही परिभाषाएं अपनी जगह सही हैं कि भाषा के जो दायरे हैं बहुत, ये दोनों ही परिभाषा जो हैं वो भाषा के दायरे को बहुत लिमिटेड कर देती हैं, सीमित कर देती हैं। परिभाषाओं को अगर मान लिया जाए तो भाषा पहले है और मनुष्य बाद में, जबकि यह समझने में कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए कि यह सच नहीं है। लोग नहीं होंगे तो भाषा कहाँ से होगी, भाषा नहीं होगी तो शब्दकोश किसका लिखेंगे और व्याकरण किसका लिखेंगे। पहले लोग होते हैं एक समाज में, और जो लोग होते हैं वही मिलजुल कर अपनी एक भाषा का निर्माण करते हैं, बनाते हैं। और इस पूरे बनाने की प्रक्रिया, इस निर्माण की प्रक्रिया को भाषा के साथ कई और पहलू भी जुड़ जाते हैं जिनके बारे में जो नॉर्मल पर्सन है या आम आदमी है वो नहीं सोचते हैं, ना ही उसके बारे में अधिक तर भाषा वैज्ञानिक सोचते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं है कि जैसे जैसे मानव का विकास हुआ है और भाषा उसी के साथ आगे बढ़ी है, बेहतर हुई है, लेकिन उस क्षमता का कोई फ़ायदा नहीं होता अगर समाज नहीं होता। इसलिए भाषा की परिभाषा में यह समझने की लिए भाषा वास्तव में क्या होती है, हमें इंसान और उसके दिमाग और समाज के बारे में सोचना होगा एक साथ। तो सबसे पहले भाषा को एक इंसान भाषा एक इंसान की पहचान होती है। अगर कोई व्यक्ति कहता है कि मैं मराठी बोलता हूँ, गुजराती बोलता हूँ या कोई भी भाषा जो बताता है तो कहीं ना कहीं वह ये बता रहा होता है कि वो किस समाज का सदस्य है, किस रीति रिवाजों का पालन करता है, किन लोगों से उनकी पहचान है। तो ये सारी चीज़ें अपने एक बताता है अपने बैकग्राउंड के बारे में इनडायरेक्टली। और दूसरी बात यह भी है कि भाषा की संरचना उन सब रिश्तों को दिखाई देती है जिनके सहारे एक समाज बना हुआ है। कौन बड़ा है, कौन छोटा है, क्या पात्र है, कौन आदर के हिसाब पात्र है। तो कई की चीज़ों की जानकारी हमें भाषा के ज़रिए मिल जाती है। भाषा और समाज में एक ख़ास रिश्ता है जो छोटे बड़े ऊंच नीच के रिश्तों को सदियों तक बनाए रखता है एक तरह से। और मानसिक दृष्टिकोण से भी भाषा बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि संसार में हर बच्चा चाहे वो किसी भी समाज में पला बड़ा हो, किसी भी स्थिति में हो, चार वर्ष वर्ष तक की उम्र तक भाषा की दृष्टि से वो एक वयस्क बन जाता है। और हर बच्चा चार वर्ष तक की उम्र तक एक शब्दावली का एक शब्दों का प्रयोग करना सीख जाता है, वाक्यों को बोलना सीख जाता है। हमें यह कठिनाई नहीं होती कि चार वर्ष के बच्चे के साथ बातचीत कैसे करें, उसे कहानी सुना सकें, उसे नई नई चीज़ें सिखा सकें। अन्य मानसिक पहलुओं की बात करें तो दूरियाँ बढ़ाने का और दूरियाँ मिटाने का भाषा एक बहुत सशक्त साधन है और कई चीज़ों में हेल्प करता है। अहम बात यह है कि बच्चे एक ही नहीं अपितु अपने परिवार, गली कूचे, आस पड़ोस से भाषाएँ सीखते हैं। जो भी आसपास में भाषा बोली जाती है, भाषा सीखने की क्षमता केवल यहीं तक सीमित नहीं है। लोग एक भाषा सीखते हैं, हर व्यक्ति भाषा के अन्य अन्य रूपों को सीखता है और कई क्षमताएँ विकसित करता है। वास्तव में बहुभाषी मनुष्य के स्वाभाविक हैं और इंसान होने के नाते एक खास पहचान है कि हम कई तरह की भाषाएँ बोल सकते हैं। ये एक तरह का मनुष्य होने का स्वभाव है और आवश्यकता है। संरचना की दृष्टि से भाषा की कई विशेषताएँ लिखी गई हैं और उन पर हम विशेष तौर पर चर्चा करेंगे, जैसे भाषा, ध्वनि, वाक्य, बातचीत के स्तर, ये सब हम आगे किस क्रम में रखने हैं, ये सब हम जारी रखेंगे इसमें और इसी के तरह से ये समझेंगे। भाषा निरंतर बदलती रहती है समय के साथ में आवश्यकताओं के आधार पर और अक्सर माँ बाप को यही लगता है कि बच्चे भाषा जो बोल रहे हैं वह खुद बोलते हैं। वास्तव में यह उनके परदादा परदादी या उनके जनरेशन से आगे बहुत अलग होती है और बदलती रहती है। अब इसमें आगे बताया गया है भाषा और व्याकरण के बारे में। तो भाषा और व्याकरण का संबंध हम जानते हैं, कोई भी भाषा में व्याकरण ज़रूर होता है, उसके आधार पर ही भाषा आधारित होती है। शुद्ध और अशुद्ध वाक्य भाषा में भाषा व बोली में अलग अलग तरह के अंतर करते हैं और भाषा अपनी भाषा और भाषाओं को बोलने का प्रश्न है, उसमें कोई गलती कर ही नहीं सकता, क्योंकि कभी कभार कोई भूल चूक हो सकती है। जो भाषा हम बोलते हैं जनरली उसमें हमसे गलतियाँ कम ही होती हैं तुरंत, और अगर होती भी है तो उसे तुरंत हम ठीक कर लेते हैं। अशुद्ध भाषा का सवाल तो तभी पैदा होता है, यानी कि तभी परेशानी आती है जब हम किसी अन्य समाज की भाषा बोल रहे हों या बिल्कुल कोई विदेशी भाषा सीख रहे हों, तब पैदा होता है ये। अन्यथा जब आप भाषा का किसी रूप विशेष में चीज़ें करते हैं तो उससे जुड़े हुए हर स्वरूप को, चाहे वो देश दे, या देहाती भाषा का नाम दें, इसके बारे में कुछ भी हम कह सकते हैं। हर भाषा वह ध्वनि, शब्द, वाक्य, संवाद के स्तर पर नियमबद्ध होती है, वही इसमें जानेंगे। पहला है ध्वनि संरचना के बारे में बताया गया है। अब देखिए इसमें व्याकरण थोड़ा जाएगा तो व्याकरण से संबंधित है हिंदी के, तो आप इसका ध्यान रखें। अगर आपके साथ में कोई हिंदी शिक्षक हैं जो आपके स्कूल में हैं तो उनसे भी आप मदद ले सकते हैं, वो भी आपकी काफ़ी हेल्प कर सकते हैं। मैं लेक्चर आपको दे रहा हूँ इसमें, तो आप समझें इस टॉपिक को। इसमें ध्वनि के बारे में बात की गई है तो लेकिन ध्वनि के कुछ नियम होते हैं भाषा में और जो पाए जाते हैं। उदाहरण के लिए हर भाषा स्वर और व्यंजन होते हैं, ये हम सभी जानते हैं, और वे अनेक हो सकते हैं और बहुत कम भी। संसार में शायद ही कोई ऐसी भाषा है जिसमें तीन से कम स्वर होते हैं, यानी कि तीन स्वर तो कम से कम होंगे ही, और अधिकतम बीस स्वर हो सकते हैं। व्यंजन आठ से लेकर दस से लेकर पचास से लेकर साठ तक हो सकते हैं, तो ये आप याद रखें। आम भाषाओं में ध्वनियों की संख्या कुल मिलाकर चालीस से पचास तक हो सकती है। अंग्रेज़ी और हिंदी के विभिन्न स्वरूपों में इनकी संख्या इस प्रकार है, हम जान लेते हैं। अंग्रेज़ी में देखिए बीस स्वर हैं और चौबीस व्यंजन है, यानी कि यहाँ पर बताया गया है, और कुल टोटल हैं ये चवालीस, और हिंदी में दस स्वर हैं और तैंतीस व्यंजन हैं, तो फोर्टी थ्री इनकी संख्या है, तैंतालीस। अब ये वे ध्वनियाँ हैं जो अक्सर वर्णमाला में लिखी रहती हैं। ये अंग्रेजी और हिंदी की सार्थक ध्वनियाँ, यानी इनके प्रयोग करने से शब्दों के अर्थ बदल जाते हैं। उदाहरण के लिए अंग्रेजी में फिल, ये आपको एग्जाम्पल दिख रहा होगा स्क्रीन पर, इसमें फिल और फिल, फिल और फील को बताया गया है, मिल और मिल को बताया गया है, मिल और माइल को बताया गया है, मील को बताया गया है। इसमें देखिए अलग-अलग आप देख सकते हैं इसमें। और इसमें ये बताने की कोशिश की गई है कि जैसे कि हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में छोटी ई और बड़ी ई सार्थक ध्वनियाँ हैं, यानी कि उनकी जो साउंड है एक तरह से, यदि सब कुछ वैसा ही रहे जैसा कि पहले था और ई की जगह ई कह दें तो अर्थ बिल्कुल बदल जाता है, यानी कि फिल और फील दोनों में ही शब्दों का अर्थ बदल जाएगा, ये आप देख रहे हैं इसमें। अंग्रेजी में किल है, यहाँ पर बताया गया, हिंदी में कल, टुमारो, यस्टरडे कल कहा गया है, पल इस तरह से बताया गया है इसमें एग्जाम्पल में। इससे पता चलता है कि दोनों भाषाओं में पा और का स्वार्थक दुनिया है, साउंड है इसमें पा और का। आ, क्या हिंदी व अंग्रेजी की इन तैंतालीस और चवालीस ध्वनियों को हम जैसे चाहें एक साथ रख सकते हैं, या फिर ध्वनियों को सजाने का कुछ अलग नियम होते हैं? हर व्यक्ति अपनी भाषा के बारे में जानता है, स्वर सीखता है, व्यंजन सीखता है, वह भी चार पाँच साल की आयु में ही जानने लगता है इन चीज़ों को। अगर हम हिंदी में शब्दों के शुरू में दो व्यंजन एक साथ लगा दें, दो व्यंजनों को एक साथ इस्तेमाल करें, जबकि पहला व्यंजन पा ही हो, अगर पहला व्यंजन पा है तो क्या आपको लगता है दूसरा व्यंजन कुछ भी हो सकता है? यानी कि अगर हम पहले व्यंजन में पा इस्तेमाल कर रहे हैं तो क्या दूसरा व्यंजन जब हम दो इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो कुछ भी हो सकता है। तो नीचे कुछ आपको शब्द दिए गए हैं अलग-अलग जो दिख रहे होंगे आपको।
तो क्या नियम है जो हम सब जानते हैं? तो नियम ये है कि यदि शब्द के आरंभ में दो व्यंजन हैं, ये आप याद रखें, दो व्यंजन हैं, पहला पा हो तो दूसरा केवल या, रा, ला, वा ही हो सकता है। तो ये एक तरह का ये नियम है, इसके अलावा शब्द नहीं हो सकते अगर हम दो व्यंजन किसी शब्द में यूज़ करना चाहते हैं। यह नियम अपने आप आप स्वयं स्वयं शब्द बनाकर जब देखेंगे तो हिंदी के किसी भी चीज़ से ये पहचान सकते हैं, शब्द को उससे जांच कर सकते हैं कि ऐसा ही होगा। अब ध्वनि आधारित एक और नियम देखते हैं, इसमें हम जानते हैं हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में किसी एक शब्द को आरंभ करते हैं, किसी स्वर के आने से पहले अधिक से अधिक कितने व्यंजन आ सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं हम, साइकोलॉजी एक वर्ड है, तो इसमें आप देख सकते हैं जब ओ की ध्वनि आएगी, शब्द आता है ओ स्वर की ध्वनि आएगी, साइको पर जब हम पहुंचते हैं तो ओ स्वर की ध्वनि आने से पहले पांच नहीं केवल एक ही व्यंजन ध्वनि है, वह है सा। सा है जो कि एक व्यंजन है और उसी की ध्वनि है, उसके अलावा कोई ध्वनि हमको नहीं है जो कि एक व्यंजन की हो। तो इसी तरह से स्ट्रीट एक शब्द है, तो स्ट्रीट सब शब्द में ई स्वर की ध्वनि आने से, यानी ई एक स्वर है, उसकी ध्वनि आने से पहले, वो साउंड आने से पहले स ट रा, यानी कि स्ट्रीट एक ये आते हैं, स ट और रा, तीन व्यंजनों की ध्वनियाँ हमको सुनाई देती हैं। तो इस तरह से ये एग्जाम्पल इसमें बताया गया है। अब हिंदी में नीचे और एग्जाम्पल दिए गए हैं, हिंदी अंग्रेजी में स्प्रे, और ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे। तो इसमें क्या हिंदी और अंग्रेजी में कोई ऐसा शब्द है जिसमें चार या चार से अधिक व्यंजनों की ध्वनियाँ किसी शब्द के आरंभ में आती हों? ज़रा सोच कर देखें आप और इन एग्जाम्पलों को भी देखें। अन्य भाषाएं जो आप जानते हैं उनके बारे में भी सोचें, कोई भी भाषा हो तो ध्वनियों के संसार में हिंदी और अंग्रेजी के लिए हम एक नियम बना सकते हैं कि, यानी इससे नियम निकल के आता है जो एग्जाम्पल दिए गए हैं, किसी भी शब्द के आरंभ में स्वर ध्वनि आने से पहले चार या उससे अधिक व्यंजन नहीं हो सकते। ये आप याद रखें। यदि तीन व्यंजन होंगे तो वह भी विशेष होंगे और उन्हें विशेष क्रम में ही रखा जा सकता है, ये इसमें नियम बताया गया है। यदि हम तीन व्यंजनों को रखेंगे, जैसे सी वन, सी फोर और सी थ्री कहें अगर उन व्यंजनों को, तो सी वन केवल सा हो सकता है, यानी कि एक व्यंजन केवल सा हो सकता है। दूसरा जो बताया गया है सी टू, उसको उसमें दूसरा क्रम में जो आएगा वो होगा पा, ता और का, ये तीन हो सकते हैं। और जो अगला आएगा तीसरा वो हो सकते हैं या, रा, ला या वा। तो अगर ऐसा होगा, तीन व्यंजन आएंगे तो वो इस क्रम में होंगे, इसके अलावा ये नहीं होंगे। ये नियमों को आप याद रखें, ये नियम इंपॉर्टेंट हैं इसमें। तो इस तरह से ये बताए गए हैं। इसके बाद शब्द संरचना के बारे में बताया गया है। शब्द के स्तर पर हम बात करें तो भाषा सुव्यवस्थित है। एक वचन से बहुवचन कैसे बनेगा, संज्ञा से विशेषण यानी एडजेक्टिव कैसे बनेगा, ये शब्द शब्द निर्माण संबंधी नियमों से निर्धारित होता है। सच कहें कि अलग-अलग एक शब्द समूह को अलग-अलग तरह के नियम लेंगे इसमें। अब या तो उसमें संज्ञानात्मक व्यंजनात्मक संज्ञा हो सकती के लिए एक, एक नियम होगा, आकारांत संज्ञा के लिए दूसरा होगा, लेकिन होगा सब नियमों के आधार पर ही। इसमें अगर हम एक एग्जाम्पल देखें कि घर और लड़का दोनों पुल्लिंग हैं, मतलब एक वचन भी है, इसमें बहुवचन क्या होंगे अगर हम सोचें तो, तो हिंदी भाषी में दिमाग रहते हुए हम ये सोचेंगे, इस पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि लड़के एक वचन है और बहुवचन दोनों हैं। इसमें एग्जाम्पल देखिए आप, इसमें लड़के फुटबॉल खेल रहे हैं, लड़के ने खाना खाया, मोहन के पास कई कार हैं और घर बहुत सुंदर है। तो इसमें पहला और तीसरा जो है उससे लड़के और घर दोनों ही बहुवचन हैं इसमें का प्रयोग हुआ है और दूसरे और चौथे सेंटेंस में लड़के और घर एक वचन है। तो ये इसमें बताया गया है। आइए हम इस, अब इस चीज़ को समझते हैं आगे कि इसमें अंग्रेज़ी में और संसार की कई भाषाओं में केवल एक ही प्रकार का बहुवचन रूप होता है और इसमें ये ही मानकर चलते हैं। संस्कृत में ना केवल एक वचन, द्विवचन और बहुवचन होते हैं, बल्कि हर संज्ञा के इन तीनों वचनों में पंद्रह से सोलह अलग अलग रूप हो सकते हैं। तो इसको समझने का प्रयास करें। हिंदी में भी हर संज्ञा के लिए, हर नाउन के लिए एक या दो नहीं बल्कि तीन बहुवचन होते हैं और ये सब नियमों के आधार पर बनते हैं। कई बार एक ही रूप में एक वचन और बहुवचन हो सकते हैं। ये टेबल आप देख सकते हैं, इसमें स्पष्ट रूप से दिखाया गया है। तो यहाँ पर दो तीन नहीं बल्कि छह रूप हो सकते हैं किसी भी संज्ञा के और इसमें यही बताया गया है कि इसलिए तो लड़के बहुवचन हैं और दो में एक वचन है। इस तरह से ये देख सकते हैं। लड़का संज्ञा के प्रयोग के आधार पर छः ही रूप मानने पड़ेंगे, इसके छह रूप हो सकते हैं। लड़का खेल रहा है, खेल रहे हैं, लड़के ने खाना खाया, लड़कों ने खाना खाया। तो ये ऐसे दस सेंटेंस हैं और इन वाक्यों का आप एनालाइज करेंगे तो ये पाएंगे कि वाक्य में छः लड़के बहुवचन हैं, कारक के रूप में कर्ता पर हैं और लेकिन उसके बाद विभक्ति आ गई तो वाक्यों में, वाक्य एट में लड़के बहुवचन करता हैं। तो इस तरह की चीज़ें, वाक्य नाइन में लड़के एक वचन संबोधन है और वाक्य दस में लड़कों को, लड़कों बहुवचन संबोधन किया है। तो इस तरह से ये शब्द संरचना होती है, इसको आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा, ये पढ़कर ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। इस तरह के नियम बताए गए हैं तो इसमें आप समझ सकते हैं, जिसमें ई ये आप देख सकते हैं उदाहरण के लिए सरकार, बैगन, अपराध, ये सभी इसमें संज्ञा और विशेषण के उदाहरण बताए गए हैं, तो इसको आप पढ़ सकते हैं, इतना मुश्किल नहीं होगा, ये हिंदी के नियम हैं। और तो बस इस लेक्चर में हम यहीं ख़त्म करेंगे और आगे इसके बाद वाक्य संरचना के बारे में जानेंगे। तो इस विडियो लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए लेटेस्ट वीडियो की जानकारियाँ सबसे पहले पाने के लिए।